हेलो एवरीवन, मेरा नाम है रोहित। I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे, मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे। तो आज के जो दूसरा मैच है इंडिया वर्सेस अफ्रीका, जो कि केप टाउन में होने वाला है। तो चलो आज के मैच की प्रेडिक्शन करते हैं and I am giving you promise कि जो बातें मैं आपको बताने जा रहा हूं, ऐसी बातें आपको किसी भी वीडियो में कहीं भी चैनल पे आपको देखने को नहीं मिलेगी। मुझे पता है कि आपने बहुत सारी वीडियोस को देख लिया है ऑलरेडी प्रेडिक्शन से रिलेटेड, और आपने बहुत सारे आंकड़ों को देखा होगा, स्टैट्स को देखा होगा, रिकॉर्ड्स को देखा होगा कि यहाँ के रिकॉर्ड्स क्या बताते हैं, स्टैट्स क्या बताते होंगे। लेकिन समझना, उन लोगों ने रिकॉर्ड्स को दिखाया होगा, सिर्फ बताया होगा कि ये रिकॉर्ड यहाँ पे ऐसा है, पहले इनिंग सेकंड इनिंग ऐसे करके, ठीक है। लेकिन उसके पीछे का लॉजिक क्या है मैं आपको समझाता हूं कि लॉजिक क्या लगाना है और उन रिकॉर्ड्स को देख करके दिमाग में क्या बात डालनी है वो मैं आपको बताता हूं, ठीक है। अब देखो चीजें मैं आपको क्या समझाता हूं। अगर पिछले पांच मैच का अगर आप तुलना यहां पे करोगे, लास्ट पांच मैचेस का पेसर्स और स्पिनर की अगर तुलना करोगे तो पेसर्स ने यहां पे टोटल 173 विकेट गिरे हैं, ठीक है। उसमें से 124 विकेट पेसर्स ने लिया है और उनचास विकेट मात्र किसने लिया है, स्पिनर ने लिया है। तो मुझे लगता है कि बहुत ये गहराई वाली बात नहीं है, सिंपल सी बात यहां समझ में आती है कि पेसर्स का यहां पे दबदबा ज्यादा रहता है और स्पिनर्स का कम रहता है। और वैसे भी देखो तो आ, किसी भी टेस्ट में जो फास्ट बॉलर होते हैं वो ज्यादा खेलते हैं, इसलिए पेसर्स को ही ज्यादा विकेट मिलेगी, ये तो लॉजिक सी है ना, सिंपल सी बात है। एवरेज फर्स्ट इनिंग का अगर स्कोर देखोगे तो 325 गिरा है। एवरेज सेकंड इनिंग का स्कोर देखोगे तो दो सौ बानवे रन बनता है। तीसरे इनिंग का एवरेज स्कोर देखोगे तो 234 और चौथे इनिंग का एवरेज स्कोर देखोगे तो एक सौ तिरसठ, यानी 325, दो सौ बानवे, तीन, दो सौ चौंतीस, एक सौ तिरसठ, यानी जैसे जैसे इनिंग आगे बढ़ते जा रही है वैसे वैसे जो एवरेज स्कोर है वो कम होता जा रहा है और पहले इनिंग का स्कोर जो है वो मात्र एवरेज स्कोर है वो मात्र 325 रन का है। तो बातों को समझना, मैं क्या बताना चाहता हूं, थोड़े बहुत आंकड़े दिखा के बताना चाहता हूं कि यहां पे जो आंकड़े हैं वो अफ्रीका के बहुत अच्छे हैं और पहले बैटिंग सेकंड बैटिंग में ज्यादा फर्क नहीं है, मतलब तेईस और पच्चीस का है। पहले बैटिंग वाले ने तेईस बार जीता है और सेकंड बैटिंग वाले ने पच्चीस बार जीता है। बट मेन बात क्या ना, मैं आपको वो समझाना चाहता हूं, समझो इस मैच में होने वाला क्या है वो इंपॉर्टेंट मुद्दों पर ध्यान देते हैं। देखो क्या होने वाला है कि देखो पहले मैच में हमने देखा था कि एक टीम थी जिसने दो इनिंग खेला था और एक टीम थी जिसने मात्र एक इनिंग खेला था। तो इस बात को आप मान करके चलो कि यहां पे हमारे अगर बल्लेबाजों को अगर ध्यान में रखोगे तो इंडिया के बल्लेबाज अगर पहले बैटिंग करते हैं तो देखो तो रोहित शर्मा फंस रहे हैं, प्रॉब्लम में है, बहुत अच्छा टेस्ट नहीं चल पा रहा है इनका अफ्रीका में। शुभमन गिल करंट फॉर्म थोड़ा सा डगमगाया हुआ है। यशस्वी जायसवाल जो है वो ताबड़तोड़ बल्लेबाज है, बट वो फिक्स नहीं कर सकते, भरोसा नहीं कर सकते कि चलेगा ही चलेगा, मारो पीटो टाइप वाला बल्लेबाज है, ताबड़तोड़ तेज बल्लेबाजी करता है, ट्रस्टवर्दी टाइप का नहीं है। तो हमारे का जो टॉप ऑर्डर है रोहित शर्मा, शुभमन गिल और ये यशस्वी जायसवाल, ये तीन ऐसे बल्लेबाज है जिनका अभी हाल फिलहाल में जो फॉर्म चल रहा है वो ठीक नहीं चल रहा है। तो इस हिसाब से कहा जा सकता है कि अगर ये जो मैच होने वाला, अगर मैं कहूं कि ये जो मैच होने वाला है इसमें ऐसा देखने को आपको मिलेगा कि हो सकता है कि ये मैच तीन इनिंग में खत्म हो जाए। यस, हो सकता है कि ये मैच तीन इनिंग में खत्म हो जाए, या फिर अगर चार इनिंग तक अगर जाती है तो चौथे इनिंग में जो चेस करेगी टीम उसको बहुत ज्यादा टारगेट नहीं मिलेगा। तो ये बात मैं क्यों बताना चाह रहा हूं समझो। पहले मैच में आपने देखा ना कि एक टीम थी जिसने दो बार खेला और एक टीम थी जिसने एक बार मात्र खेला था। ये जो बात मैं बता रहा हूं ये बहुत बड़ा ट्रम्प कार्ड वाली बात है, अगर इस बात को आप नहीं समझोगे तो बेकार हो जाएगा। समझो ना आप, लॉजिक सिंपल सी समझो कि एक टीम है जो दो बार खेलेगी, एक टीम है जो एक ही बार बल्लेबाजी करेगी।
पर आपने ऐसे आप उन प्लेयरों को रख ले रहे हो जो एक ही बार बल्लेबाजी कर रही है तो आपका तो नुकसान होगा, क्योंकि एक टीम है जिसके प्लेयर जो होंगे बल्लेबाज होंगे वो दो बार बल्लेबाजी करने का मौका मिल रहा है। तो आपको ये सोचना चाहिए कि यार मुझे ऐसे ही प्लेयरों को रखो जिसको दो बार बल्लेबाजी करने का मौका मिल रहा है कि अगर एक बार नहीं चले तो कम से कम दूसरी बार में चल तो जाएगा, और दूसरी वाली टीम को तो मात्र एक बार बल्लेबाजी का मौका मिल रहा है, क्या पता उनके प्लेयर एक बार में चल पाएंगे कि नहीं चल पाएंगे। दूसरी तरफ देखोगे कि एक टीम ऐसी है जिसको दो बार गेंदबाजी करने का मौका मिल रहा है और एक टीम ऐसी है जिसको एक बार गेंदबाजी करने का मौका मिल रहा है। तो इस सिंपल लॉजिक है ना, समझो आप, एक गेंदबाज है जिसको दो बार गेंदबाजी करने का मौका मिलेगा, उसके चांसेस ज्यादा रहेंगे किसकी तुलना में, उसकी तुलना में जिसको गेंदबाजी मात्र एक बार करने का मौका मिल रहा है। तो आपको सिनेरियो बना के चलना होगा। सिनेरियो क्या बनाना है कि पहला सिनेरियो ये बना के आप चलो कि अगर, अगर इंडिया यहां पे दो बार बल्लेबाजी करती है तो अफ्रीका कितने बार बल्लेबाजी करेगी, मात्र एक बार। तो अगर इंडिया दो बार बल्लेबाजी करती है तो यानी इंडिया के बल्लेबाजों को, और जब इंडिया के बल्लेबाज दो बार बल्लेबाजी कर रहे हैं तो इंडिया अफ्रीका के गेंदबाज भी कितने बार गेंदबाजी करेंगे, वो भी तो दो बार करेंगे। तो कॉम्बिनेशन क्या बन रहा है कि इंडिया के बल्लेबाजों को और अफ्रीका के गेंदबाजों को, ये कॉम्बिनेशन बनता है, ठीक है। तो पहला ये मान के चलो। दूसरा आपको ये सिनेरियो मान के चलना होगा कि अगर, अगर अफ्रीका दो बार बल्लेबाजी कर रही है और इंडिया दो बार क्या कर रही है, गेंदबाजी कर रही है, तो इस हिसाब से अफ्रीका के आपको बल्लेबाजों को रखना है और अफ्रीका के गेंदबाजों को रखना है, तो ये कॉम्बिनेशन बनाना है। देखो जो टॉस होगा, टॉस होने के बाद जो भी डिसीजन आता है, फॉर एग्जांपल अगर कोई भी टीम टॉस जीतती है, मान लो इंडिया ही टॉस जीत लेती है और टॉस जीतने के बाद अफ्रीका को बल्लेबाजी का न्योता दे देती है, तो इसका मतलब ये होने वाला है कि अफ्रीका यहाँ पे ज्यादातर चांसेस है कि अफ्रीका यहाँ पे बल्लेबाजी दो बार करेगी। हालांकि ये फिक्स नहीं है, मैं फिक्स नहीं कर रहा हूं कि हो सकता है कि तीन इनिंग में मैच खत्म हो जाए। अगर तीन इनिंग में खत्म होती है तो एक टीम जरूर होगी जो दो बार बल्लेबाजी करेगी और एक टीम जरूर होगी जो दो बार गेंदबाजी करेगी। लेकिन हो भी सकता है कि ये मैच चार इनिंग चल जाए, बट चार इनिंग तक अगर जाती है तो स्कोर जो मिलेगा चेस करने के लिए चौथी इनिंग में वो बहुत ज्यादा नहीं मिलेगा। हो सकता है 120, 25, 30, 35 इतने रन का ही टारगेट मिलेगा, इससे ज्यादा नहीं मिलेगा। तो सोचो शुरुआत के तीन इनिंग में जो पूरा भरपूर दस विकेट तक चलेगा, लेकिन आखिरी की जो चौथी इनिंग रहेगी वो भरपूर दस विकेट तक नहीं चलेगा, मात्र 120, 125, 130 रन तक के स्कोर तक ही चलेगा। तो इस हिसाब से मैं क्या बताता हूं कि जो चीजें मैंने आपको बता दी है ये बहुत समझ जाओ ना कि आप एकदम, ये आपको मतलब मैंने की पॉइंट वाली बात बता दी है कि ये बातों को अगर मान लोगे और इस हिसाब से अगर आप टीम को बनाओगे तो आपको फायदा होगा। अब इस हिसाब से देखो तो मैंने एक टीम को बनाया है जो कि मैं यहां पे आपको लगा देता हूं, आप देख लो यहाँ पे, ठीक है। अब मैं पूरी लॉजिक के साथ समझाऊंगा ये टीम मैंने क्यों बनाई, मैं आपको लॉजिक समझाता हूं। अब मैंने क्या माना हुआ है, समझो मैंने माना क्या है, मैंने ये माना है कि इंडिया यहां पे दो बार बल्लेबाजी करेगी और अफ्रीका मात्र एक बार ही यहां पे बल्लेबाजी करेगी। समझ में आया? इसका मतलब ये होता है कि हाँ, इसका मतलब ये होता है कि इंडिया के बल्लेबाजों को रखना है क्योंकि दो बार बल्लेबाजी कर रही है, और अफ्रीका के गेंदबाजों को रखना है क्योंकि अगर दो बार बल्लेबाजी इंडिया करेगा तो दो बार गेंदबाजी कौन करेगा, अफ्रीका करेगा। यानी इंडिया के बल्लेबाजों को और अफ्रीका के गेंदबाजों का कॉम्बिनेशन बना के चलना होगा आपको। देखो जो बात बता रहा हूं ना, इस बात को आप लिख लो, गारंटी ले लो कि अगर ऐसा हो गया, अगर तीन इनिंग में खत्म हो गई, जो जो बातें बोल रहा है ऐसा ही हो गया, तो समझ जाओ कि आपकी रैंकिंग बहुत ऊपर रहेगी। लोग इस चक्कर में रहेंगे कि दो बार ये भी खेलेंगे, दो बार ये भी खेलेंगे, पर अगर मगर में ऐसा हो जाता है कि दो बार ये खेलते हैं, ये मात्र एक ही बार बल्लेबाजी करते हैं और ये दो बार गेंदबाजी करते हैं और ये मात्र एक बार एक बार ही गेंदबाजी करते हैं, तो आप समझ जाओ जितने भी लोग बड़े बड़े यूट्यूबर क्रिएटर हैं जो उनकी वीडियोस को देखते हैं, लाखों मिलियन पे फॉलोअर्स हैं, वो यही मान के चलेंगे कि यहाँ पे चार इनिंग होने वाली है। और देखो कोई भी किसी ने बात बताई नहीं होगी कि चार इनिंग में होगा तो इस तरीके से सोचो, तीन इनिंग में होगा तो इस तरीके से सोचो, कोई नहीं बताता है। मैं आपको बता रहा हूँ तो चीजों को समझो। मैंने हमेशा वादा किया है कि मैं आपको आउट ऑफ द बॉक्स ही सोचना बताऊंगा। तो मैं देखो समझो क्या बता रहा हूँ, इंडिया के बल्लेबाजों को रख रहा हूँ और अफ्रीका के गेंदबाजों को रख रहा हूँ। पहला कॉम्बिनेशन समझो, मैंने इंडिया के बल्लेबाजों से किसको रखा हुआ है, के एल राहुल, विराट कोहली, रविंद्र जडेजा। राहुल का पूरा पूरा मुझे भरोसा है, नीचे आता है, चाहे वो पहली, चाहे वो एक इनिंग खेले या दो इनिंग खेले, राहुल पे भरोसा किया जा सकता है कि एक एक मजबूत बल्लेबाज है और एक जिम्मेदार बल्लेबाज है। अगर ऊपर से कोलैप्स भी हो जाता है तो ये आकर के बहुत हद तक राहुल संभाल लेते हैं। और साथ ही साथ समझो ये विकेट कीपिंग से भी पॉइंट देता है। आपको पता नहीं कीपिंग में जितनी बार स्टंपिंग करेगा, जितनी बार कैच पकड़ेगा, उतनी बार भी इसका क्या बनता जाएगा, पॉइंट बनता चलेगा। तो पॉइंट से भी तो आपको फायदा मिल रहा है, कीपिंग से फायदा मिल रहा है, दो इनिंग बल्लेबाजी भी करेंगे राहुल, ठीक है। विराट कोहली को देखो, विराट कोहली आपको पता है अफ्रीका में इनका रिकॉर्ड बहुत अच्छा है। तो विराट कोहली ऑलरेडी एक पहला टेस्ट में देखोगे तो अच्छा रिकॉर्ड था, छत्तीस रन बनाया और दूसरे में भी सत्तर पचहत्तर के करीब बनाए थे, तो करीब करीब थे ये, है ना। हालांकि दूसरे इनिंग में सात लोगों ने छोड़ दिया था, वरना ये शतक मार दिए रहते। तो विराट कोहली को इस बार आपको लेकर चलना होगा, विराट कोहली को मैंने टीम में रखा हुआ है। रविंद्र जडेजा की वापसी हो रही है, रविंद्र अश्विन बाहर जाएंगे और रवि रविंद्र जडेजा की क्या हो रही है, वापसी हो रही है इस टीम में। तो रविंद्र जडेजा को आप रखो, क्योंकि रविंद्र जडेजा जो होगा वो स्पिन को देखो, स्पिन और पेसर्स का जो यहाँ रेशियो था थ्री टू वन का था, मतलब अगर चार चीजें हैं तो तीन विकेट पेसर लेता है और एक विकेट कौन लेता है, स्पिनर लेता है, ऐसा रिकॉर्ड है। तो एक स्पिनर के तौर पर मैंने किसको रखा हुआ है दोनों टीमों में से सिर्फ और सिर्फ एक स्पिनर रखा है, वो है जडेजा, क्योंकि जडेजा आपको गेंदबाजी से भी पॉइंट देंगे और अगर स्पिन में एक दो विकेट भी ले लिया तो आपको फायदा हो जाएगा, मतलब आपका प्लस एक्स्ट्रा पॉइंट बन जाएगा। और जडेजा को देखोगे तो टेस्ट में बल्लेबाजी अच्छी करता है। तो राहुल, विराट कोहली और जडेजा मैंने तीन प्लेयर को रखा हुआ है और इस बार मैं भरोसा कर रहा हूं शुभमन गिल पे। अब आप समझो, शुभमन गिल, रोहित शर्मा और यशस्वी जायसवाल तीन ऑप्शन थे, उस तीन ऑप्शन में से मैंने किसको चुना है, शुभमन गिल को मैंने चुना है। I don't know, मुझे गट फीलिंग है कि शुभमन गिल इस बार अच्छा करके दिखाएंगे। हालांकि आप चाहो तो रोहित शर्मा और यशस्वी जायसवाल पे भी खेल सकते हो, तीन में से एक ऑप्शन मैंने आप शुभमन गिल के साथ आप जा सकते हो, ठीक है। हालांकि तीन में से एक का ऑप्शन मैंने शुभमन गिल का बनाया, तीन में से दो का भी ऑप्शन बन सकता है, वो कैसे बनेगा मैं आपको आगे बताता हूं। तो ये रहे इंडिया के बल्लेबाज। अब इंडिया के बल्लेबाज है तो अफ्रीका के क्या होंगे, मैंने क्या बताया, इंडिया के बल्लेबाज तो अफ्रीका के गेंदबाज, क्योंकि अफ्रीका गेंदबाजों को दो बार गेंदबाजी करने का मौका मिलेगा, तो मैंने उस हिसाब से लिया है लुंगी एनगिडी। यस, लुंगी एनगिडी की वापसी हो रही है। लुंगी एनगिडी टेस्ट में बहुत अच्छा गेंदबाज है, सच बता रहा हूं। और लुंगी एनगिडी का जाके परसेंटेज ऑफ सिलेक्शन देखना बहुत कम है यार, बहुत परसेंटेज ऑफ सिलेक्शन कम है। और कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की देख लोगे तब तो और भी ज्यादा कम आपको देखने मिलेगा। इसका मतलब ये होता है कि ट्रम्प कार्ड कौन है, एनगिडी, लुंगी। कगिसो रबाडा आप बाहर कर नहीं सकते हो, आपने देखा कगिसो रबाडा ने क्या किया। मार्को जेंसन, मार्को जेंसन को देखो इसकी तैयारी करके आए। मैंने बर्गर पिछले वाले वीडियो में बोला था कि बर्गर, बट मार्को जेंसन को समझो, मार्को जेंसन और बर्गर में से दोनों में से एक के साथ आप जा सकते हो। बर्गर के साथ जाओगे तो हो सकता है कि गेंदबाजी में आपको थोड़ा सा ज्यादा विकेट दे दे, हो सकता है, क्योंकि अभी तक रिकॉर्ड चल रहा है, क्योंकि ये लोग मार्को जेंसन के लिए तैयारी करके आए। बट हो सकता है कि इस मैच के लिए ये लोग मार्को जेंसन से नहीं, बर्गर बर्गर के लिए तैयारी कर रहा हूं कि बर्गर इस तरीके की विकेट ले जा रहा है, तो हो सकता है कि उस वजह से मार्को जेंसन थोड़ा फायदा उठा ले। और साथ ही साथ मार्को जेंसन जो है वो बल्लेबाजी से भी करता है, मतलब आपने देखा ना पिछले मैच में उसने बल्लेबाजी भी किया था, अस्सी चौरासी रन बनाया था, नॉट आउट रहा था। तो ये गेंद मतलब दोनों ऑप्शन है, बर्गर का और जॉनसन का, आप जिसके साथ चाहो उसके साथ जा सकते हो, दोनों के बारे में मैंने बात आपको बता दी है, ठीक है। तो इंडिया के बल्लेबाज और अफ्रीका के गेंदबाज हो गए, तो ये सात कॉम्बिनेशन बन गया। पर इसका मतलब तो ये नहीं होता कि इसका उल्टा आप ना सोचे, इसका उल्टा मतलब ये होता है कि इंडिया के गेंदबाज और अफ्रीका के बल्लेबाज, सात स्लॉट भर चुकी हुई है, राहुल, विराट कोहली, गिल, जडेजा, लुंगी, जॉनसन और रबाडा, सात स्लॉट भर चुकी है, बचे हुए चार स्लॉट। तो चार स्लॉट के लिए क्या करेंगे, क्योंकि वो दूसरा वाला चीज भी तो होगा, इंडिया के गेंदबाज भी तो गेंदबाजी करेंगे और अफ्रीका के बल्लेबाज भी तो बल्लेबाजी करेंगे, भले ही एक एक बार ही क्यों ना करें, लेकिन करेंगे तो करेंगे ना। तो उस हिसाब से मैंने सिर्फ चार रखा है, सात चार का रेशियो रखा है। अब चार किसको किसको मैं रख रहा हूँ, टी जॉर्जी, जो लंबे वाला बाल वाला है ना, लंबे टी जॉर्जी को मैंने रखा हुआ है। एंड दूसरा जो रखा हुआ है मैंने डी बेडिंघम को रखा हुआ है। देखो बीच में आ रहा है डी बेडिंघम, मुझे लगता है कि अच्छा परफॉर्म करेगा, पिछले मैच में भी इसने पचपन छप्पन रन बनाया था, तो मुझे भी लगता है कि इस बार भी अच्छा ये बल्लेबाजी करेगा, ऋषभ पंत टाइप का ये बल्लेबाज है। अब आप देखो मैंने जो इनका जो वो प्लेयर है जिसने शतक मारा है, डीन एल्गर, डीन एल्गर को मैंने टीम में नहीं रखा हुआ है। आप चाहो तो डीन एल्गर को टीम में रख सकते हो, बट मुझे अंदर से गट फीलिंग है कि डीन एल्गर यहाँ पे फ्लॉप होने जा रहे हैं, वो यहाँ पे चलने वाले नहीं है, ठीक है। और अगर इंडिया की गेंदबाजी को बोलो कि इंडिया की गेंदबाजी किसने मैंने रखी हुई है, तो वो रखा है जसप्रीत बुमराह को रखा हुआ है, और कृष्णा और, कृष्णा और सिराज में ऑप्शन है। अब कृष्णा और सिराज में अगर परसेंटेज ऑफ सिलेक्शन को देखोगे तो सिराज का परसेंटेज ऑफ सिलेक्शन सत्तर के पार है, लेकिन अगर कृष्णा का देखोगे तो दस परसेंट से भी कम लोगों ने किसको सेलेक्ट किया, कृष्णा। लेकिन आपको पता है रोहित शर्मा ने बयान दिया है कि हम कृष्णा को मौका देना चाहते हैं, खिलाना चाहते हैं, क्योंकि हमें पता है कि कृष्णा के अंदर, प्रसिद्ध कृष्णा के अंदर वो दम है और वो टेस्ट के लिए बहुत ही बढ़िया प्लेयर साबित हो सकता है। ये बोल करके स्टेटमेंट दिया है रोहित शर्मा यानी हमारी टीम के कैप्टन ने। तो प्रसिद्ध कृष्णा टीम में खेलेंगे और मुझे लगता है प्रसिद्ध कृष्णा को मैं, मैं अपनी बात बता रहा हूं, मैं प्रसिद्ध कृष्णा के साथ जाना चाहता हूं। हालांकि देखो अगर तीन विकेट प्रसिद्ध कृष्णा लेता है और सिराज भी तीन विकेट लेता है तो रैंकिंग पता है किसकी ज्यादा होगी, जिसने कृष्णा को रखा होगा उसकी रैंकिंग ज्यादा होगी। क्यों? क्योंकि परसेंटेज ऑफ सिलेक्शन जो है वो कृष्णा का कम है। तो लॉजिक को समझा करो, अगर चार विकेट भी सिराज ले लेता है और तीन ही विकेट कृष्णा लेता है तो भी कृष्णा का ऊपर होगा, क्योंकि कृष्णा का जो परसेंटेज ऑफ सिलेक्शन जो है सिराज और कृष्णा के बीच में जो डिफरेंस है, फर्क है, वो बहुत ज्यादा है। इस वजह से कृष्णा को मैंने रखा है। आप चाहो तो सिराज कर सकते हो, ठीक है। अब देखो मैंने क्या रखा हुआ है, कॉम्बिनेशन क्या बना हुआ है, इंडिया के छह और अफ्रीका के पांच। अब मैंने आपको बोला था ना कि ऊपर का जो इंडिया का टॉप ऑर्डर है यानी गिल, यशस्वी जायसवाल, रोहित शर्मा, उन तीनों में से क्या कर सकते हो आप, एक जगह क्या कर सकते हो आप इनके लिए बना सकते हो। किनके लिए? मतलब अफ्रीका का एक बाहर करके आप क्या कर सकते हो, उनके लिए बना सकते हो। तो अफ्रीका का एक बाहर जो करोगे ना वो बल्लेबाज को बाहर करना। क्यों? क्योंकि मैंने कंडीशन पहला सिनेरियो क्या बनाया कि इंडिया दो बार बल्लेबाजी कर रहा है और अफ्रीका मात्र एक बार बल्लेबाजी कर रहा है। तो इस हिसाब से अफ्रीका के वो बल्लेबाज जो एक बार ही बल्लेबाजी कर रहे हैं वो किसको किसको मैंने रखा हुआ है, टी डी जॉर्जी को रखा हुआ है लंबे बाल वाला, और डी बेडिंघम को रखा हुआ है, ठीक है। तो आप चाहो तो टी डी जॉर्जी और डी बेडिंघम इन दोनों में से एक को हटाओ और एक को हटा करके यशस्वी जायसवाल रोहित शर्मा, श्रेयस अय्यर, इन तीनों में से एक को रख सकते हो। श्रेयस अय्यर को मैंने इसलिए बाहर किया क्योंकि आपको पता है ना कि श्रेयस अय्यर शॉर्ट पिच के, शॉर्ट गेंदबाजी के खिलाफ थोड़ा सा प्रॉब्लम होती है। हालांकि ये स्टेटमेंट देना सही नहीं होगा, उन्होंने अपने आप को कई बार साबित भी किया, बट फिर भी कहीं ना कहीं थोड़ी बहुत देखता, देखा है हमने कि उनको दिक्कत होती है। तो आप गिल, आप जायसवाल, रोहित शर्मा और श्रेयस अय्यर तीनों में से एक को क्या कर सकते हो, अंदर रख सकते हो, और टी डी जॉर्जी और बेडिंगम में से एक को क्या कर सकते हो, बाहर कर सकते हो, जो कि मात्र एक इनिंग खेलेंगे और हमारे इंडिया के बल्लेबाज दो बार खेलेंगे, क्योंकि मैंने आपको सिनेरियो आपको बता दिया है। और एक चीज और, और भी कर सकते हो कि आप चाहो तो टी डी जॉर्जी और डी बेडिंगम में से इनमें से एक को रिमूव करके आप डीन एल्गर को भी डाल सकते हो। मतलब लास्ट मैच है, इसके बाद वो रिटायरमेंट ले रहे हैं, तो मे भी हो सकता है कि वो बड़ी इनिंग खेल जाए, बट मे भी हो सकता है कि अगर वो प्रेशर लेने की मेरा लास्ट इनिंग है, मुझे अच्छा खेलना ही खेलना है, तो उस चक्कर में कभी-कभी गड़बड़ भी हो जाता है। तो दोनों फिफ्टी फिफ्टी परसेंट, मैं श्योर नहीं हूँ, फिफ्टी फिफ्टी परसेंट करके मैं बता रहा हूँ। तो इस तरीके से अब इसमें कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए देखो क्या करना है। ग्यारह क्या कौन से कौन से ग्यारह है मैं आपको बता देता हूँ। Rahul, Virat Kohli, T Zorzi, Gill, Bedingham, Jadeja, Jansen, Bumrah, Rabada, Krishna, Ngidi, ये मेरे ग्यारह प्लेयर हैं। अब ग्यारह प्लेयर में से मैंने कैप्टन किसको रखा हुआ है, कैप्टन मैंने रखा हुआ है केएल राहुल को। अब मैंने लॉजिक बताया कि कीपिंग से भी पॉइंट दे रहा है और दो बार बल्लेबाजी कर रहा है, तो मैं इंडिया के बल्लेबाज अगर रखना चाहूंगा, देखो मैंने क्या कॉम्बिनेशन बनाया है, एक बल्लेबाज और एक गेंदबाज का मैंने कॉम्बिनेशन बनाया हुआ है कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए। तो मैंने बल्लेबाज को बना दिया कैप्टन और सॉरी गेंदबाज को बना दिया क्या, वाइस कैप्टन, ठीक है। अब आप चाहो तो इसका उल्टा भी कर सकते हो कि गेंदबाज का बना सकते हो कैप्टन और बल्लेबाज को बना सकते हो वाइस कैप्टन, लेकिन कॉम्बिनेशन क्या था मैंने बनाया है, एक बल्लेबाज और एक गेंदबाज, ठीक। तो ये टीम है। अब इस टीम का देखो, ये देखो मैं दिखा दे रहा हूं स्क्रीन पे, ठीक है, आप देख सकते हो स्क्रीन पे पूरा। अब इसी टीम को आप कॉपी करोगे और कॉपी करने के बाद आप क्या कर सकते हो कि आप दोनों के दोनों कप्तान और वाइस कप्तान गेंदबाजों में रख सकते हो, क्योंकि यहाँ पे गेंदबाजों का थोड़ा सा बोलबाला रहेगा और अफ्रीका में आपको पता भी है थोड़ा सा रहता है यार, गेंदबाज थोड़े हावी रहते हैं। या फिर रिस्क खेलना है, आउट ऑफ द बॉक्स सोचना है, तो थोड़ा सा आप क्या करो कि बैटिंग में से दोनों के दोनों कैप्टन वाइस कैप्टन बैटिंग की तरफ से ही रख सकते हो। तो दोनों ऑप्शन है, दोनों बल्लेबाजों में से रख दो, दोनों गेंदबाजों में से रख सकते हो, या फिर हो सकता है कि आप एक बल्लेबाज और एक गेंदबाज को क्या करो, कैप्टन वाइस कैप्टन, मतलब ऊपर नीचे घुमा करके क्या कर सकते हो आप रख सकते हो इस तरीके से। तो ये मैंने सिनेरियो कब बनाया, जब इंडिया पहले बैटिंग कर रही है तब, और यानी मैं मान रहा हूं कि इंडिया दो बार, दो बार बल्लेबाजी कर रही है और अफ्रीका मात्र एक बार बल्लेबाजी कर रही है, तब जाकर के ये सिनेरियो मैंने क्रिएट किया और सिनेरियो क्रिएट करके मैंने इस टीम को बनाया है। आप देख सकते हो स्क्रीन पे, मैं हालांकि टेलीग्राम में डाल दूंगा। अब इसका जस्ट उल्टा, जस्ट उल्टा भी एक सिनेरियो होता है कि अगर, अगर अफ्रीका दो बार बल्लेबाजी करती है और इंडिया एक बार बल्लेबाजी करती है तब क्या होगा टीम। तो मैं चाहता हूं कि ये वीडियो को बहुत लंबी ना करूं ताकि आपका भी टाइम वेस्ट होता है, सॉरी वेस्ट होता है। तो मैं क्या करता हूं कि मैं एक टीम बना देता हूं और टीम बना करके एक मिनट की शॉर्ट वीडियो मैं बना करके टेलीग्राम में डाल देता हूं, ठीक है। वो शॉर्ट वीडियो एक मिनट की बना दूंगा, तो बस ऐसे स्क्रीन में बना दूंगा और बना करके मैं आपको कैप्टन वाइस कैप्टन स्क्रीन मतलब घुमा करके मैं आपको समझा दूंगा कि कैप्टन वाइस कैप्टन किसको रखना है। तो मात्र एक मिनट की होगी, उससे जानी होगी, ज़्यादा ज़्यादा डेढ़ मिनट चल जाएगी, उससे जानी जाएगी। तो मैं टेलीग्राम में डाल देता हूँ, टेलीग्राम की मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल देता हूँ, टेलीग्राम को ज्वाइन कर लो। और यस, लास्ट मोमेंट में क्या चेंजेस करने होंगे क्या कोई ऐसी बात होगी जो बता दूं और आपको फायदा कर जाए, वो बातें मैं टेलीग्राम में मैं अपनी वॉइस क्लिप या ऑडियो क्लिप में करके वहां पे डाल दूंगा, तो आप टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना। और चैनल पे पहली बार है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। और वीडियो कैसी लगी हो तो वीडियो के बारे में जरूर कुछ ना कुछ कमेंट करना, लाइक करना, पसंद आई हुई तो लाइक जरूर करना, अपने दोस्त यारों को भेजना, ठीक है। और कमेंट करना, कोई भी सवाल होगा तो सवाल आप यहाँ पे कॉमेंट करो, मैं यहीं पे जवाब आपका देने की पूरी पूरी कोशिश करूंगा। And I am telling you, I am giving you promise कि अब मैं यहाँ से कंसिस्टेंट रहूंगा। थोड़ा सा कंसिस्टेंट नहीं रह पाया था, लगातार मैं नहीं आ पा रहा था, बट शुरुआत की वीडियो में आपने जितना प्यार दिया इस वीडियो को भी प्यार देना। चलो अपना ख्याल रखना, God bless you all, thank you.